दोस्तो आज मैं आपको ऐसे ही दिल को छुजाने वाली भावनात्मक कहानी बताने वाला हूँ जो कि एक ऐसे कुत्ते की है जो अपने मालिक को राद बर सोते हुए देखते रहता था अब आप इस बात का कारण जानेंगे तो आपकी आँखों से आस हुआ जाएंगे एक परिवार एक कुत्ते को अपने घर लेके जाते हैं कुत्ता बहुत ही चंचल और शराति था जिसके कारण उनका संबन्द बहुत अच्छा बनता जा रहा था एक दिन घर का मालिक सोया हुआ था उसने अजीब से बात देखी उन्होंने अपने बेडरूम के दर्वाजे पर एक ग्रिल लगा रखे थी जिसके कारण वा कुत्ता अंदर नहीं जा सकता था उन्होंने देखा कि हर रात वा कुत्ता ग्रिल के उपर अपने दोनों पैर रखके उन्हें घूरता रहता था शुरुआत में उन्हें लगा कि ये नया घर और नई जगा की वज़े से मोहल की वज़े से वो अपने आपको एड़जस्ट नहीं कर पा रहा है जिसके कारण उसका ऐसा बिवार हो रहा है इसका पता लगाने के लिए मालिक जहां से कुट्टे को लेके आया था वहाँ पर गए वहाँ जाकर इनको पता चले कि इस कुट्टे की पुराने मालिक ने उसको रात में नीन में ही उसको डॉक केर टेकर के पास छोड़ दिया था जिसकी वज़ा से वह कुट्टा अपने नय मालिक पर विश्वास नहीं कर पा रहा था कहीं ऐसा ना हो कि ये भी मुझे रात को किसी अंजान जगब पर ना छोड़ दे इसलिए कुट्टा रात बर नहीं सोता था वह मालिक को देखता रहता था और ये सुनके कुट्टे के मालिक की आँखों में आसु आ गए और वह दोड़ कर घर की तरफ भागा और जाकर कुट्टे को गले लगा लिया तो दोस्तो आपको इस कहानी से क्या सीख मिली हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और जादा जादा इस कहानी को शेयर करें धन्माद दोस्तो